इवनिंग एवरीवन, आज मैं बताने वाली हूँ कि आप डिसअपॉइंटमेंट से कैसे बाहर निकल सकते हैं। सबसे पहली बात तो जब इस तरह की वीडियो कोई देख रहा है या ये वीडियो आपके पास पहुँच रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली आप law of attraction को फॉलो करते हो, और अगर नहीं भी करते हो तो इस वीडियो को मुझे लगता है 99% लोगों को ज़रूरत है, क्योंकि इस वीडियो में मैं वो चीज़ बताने वाली हूँ जो कि हमारा कॉमन नेचर होता है, और वो है डिसअपॉइंटमेंट या निराशा। बहुत जल्दी ह्यूमन बीइंग निराशा से ग्रसित हो जाता है और ये कोई नई बात नहीं है। निराशा हमारे स्वभाव में है, क्योंकि जब ह्यूमन का जन्म हुआ या जब ईश्वर ने हमको पैदा किया तो कहीं ना कहीं सर्वाइवल मोड हमारे अंदर डाला है, या जो फियर होता है वो फियर फियर ऑफ फेलियर बहुत कॉमन चीज़ है ये। या किसी भी नई चीज़ में जैसे कंफर्ट जोन से हम बाहर निकल के जाते हैं तो फियर हमारे अंदर रहता है, तो उस फियर को कई बार हम ओवर पावर नहीं कर पाते हैं और वो फियर हमारे इमोशंस पे, हमारी सोच पे ओवर पावर कर जाता है। और जब वो उसी में हम कंटिन्यूअसली रहने लगते हैं, देखो एक बार दिन में एक बार निराशा होना, दो तीन दिन में एक दो बार निराशा होना बहुत कॉमन है। इसको आप कोई डिसीज़ या फिर कोई एक डिफरेंट चीज़ के रूप में मत लीजिए, ये बहुत कॉमन चीज़ है। पर अगर इसमें आप कंटिन्यूअसली निराशा में बने रहो लगातार एक दिन, दो दिन, तीन दिन, तो ज़रूर आपको कोई ना कोई इससे बीमारी हो जाएगी, या आप परेशान हो जाओगे, या आपको जीवन जीने की इच्छा नहीं रहेगी। इस तरह की निराशा होना बहुत अनकॉमन है और आज इस तरह की निराशा होना बिल्कुल सही नहीं है, ये नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं है। एक दो बार निराशा आना ये ठीक भी है, क्योंकि हमको ये जो डर है ना, हमको बहुत सारी बुरी चीज़ों से भी बचा लेता है। बट कई बार क्या होता है, ये डर जब बहुत हावी हो जाता है तो हमारी अच्छे कामों को करने की जो इच्छा रहती है वो भी कई बार रुक जाती है और बहुत सारे अच्छे काम हम नहीं कर पाते हैं, अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो ये सिर्फ स्पेशली उन लोगों के लिए है जो बहुत निराश हो चुके हैं अपने जीवन में, और मैं गारंटी दे रही हूँ अगर आप इस सिर्फ एक चीज़ को समझ लोगे तो आज से ही आप निराशा से निकल जाओगे। एक तो बार निराशा होना बहुत कॉमन है, आप बिल्कुल नॉर्मल हो और स्मार्ट बीइंग हो, क्योंकि स्मार्ट वही होता है जो हर चीज़ को समझता है, सिक्के के दोनों पहलू को जो समझता है वो स्मार्ट होता है। जो सिर्फ एक पहलू को लेके चलता है वो कई बार जीवन में ओवर अपने आप को ओवर एस्टिमेट करके कई बार फेलियर के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, और जो अपने आप को कम आंकता है वो भी कई बार आगे निकल नहीं पाता है। तो ये बैलेंस होना जीवन में बहुत ज़रूरी है। तो फियर का एक निश्चित मात्रा में होना बहुत अच्छी बात है, बट ये कभी आप पे हावी ना हो, उसके लिए मैं ये बताती हूँ। और अगर वो किसी तरह से हावी हो गया है, आप ऑलरेडी निराश हो, क्योंकि क्या होता है बहुत लंबे टाइम तक अगर हम हार का सामना करते रहते हैं, हम कई बार अटेम्प्ट करते हैं पर हम Success नहीं हो पाते हैं, तो हम हार का सामना करने लगते हैं और बार बार हारते हारते एक दिन ऐसा आता है कि हमको किसी चीज़ में आशा नज़र आती ही नहीं है और उस समय हम वही सोचते हैं, वही हमारी हैबिचुअल पैटर्न बन जाता है, वही सबकॉन्शियस माइंड में जाता है और अगेन वही वही अट्रैक्ट होते जाता है, हमको रास्ता ही नहीं दिखा, दिखता है कि हम निकले कैसे। तो इसका मुझे आ, एक देखो जो मैं बता रही हूँ वो बहुत सिंपल सी चीज़ है कि अगर आपको कहीं भी ऐसा लग रहा है कि मैं लगातार निराशा की ओर जा रहा हूँ, सबसे पहली बात तो आप ये, अगर आपके पास ये ज्ञान आ गया कि मैं निराशा की ओर जा रहा हूँ तो ये भी बहुत बड़ी बात है। आपको इसके लिए thank you बोलना चाहिए ईश्वर को कि कम से कम उसने आपको इतनी सद्बुद्धि तो दी कि आप वो समझ पा रहे हो कि आप निराश हो और आप उससे निकलना चाह रहे हो। मतलब अभी भी रास्ता खुला हुआ है, इनर बीइंग आपकी जो स्पिरिट है, आत्मा है, ये ये आपको गाइडेंस कर रही है, कहीं ना कहीं आपको इशारा दे रही है कि आप सही रास्ते पे नहीं हो। तो सबसे पहले तो उस चीज़ के लिए thank you बोलिए ईश्वर को। और दूसरा जो काम करना है, जो मैं खुद प्रैक्टिकली उसको आजमाई हूँ कि वाकई में वो काम करता ही करता है, वो कौन सा काम है? वो काम है मोटिवेशनल वीडियो देखो आप, कोई सा भी जो आपको अच्छा लगे, आप तुरंत वहाँ जाइए और उसको देखिए। पाँच मिनट केवल अच्छे अच्छे सेंटेंस सुनने से ही आपके वाइब्रेशन हाई हो जाएंगे। भले आप उसमें विश्वास करो ना करो, कुछ मतलब नहीं है ये सब चीज़ों का। आपको कुछ काम ऐसे करने होते हैं क्योंकि आप ऑलरेडी निराश हो, आपके अंदर वही थॉट है, आप दूसरी अच्छी चीज़ पे अगर विश्वास कर सकते तो ऑलरेडी आप उससे निकल चुके होते या उस कंडीशन में नहीं होते। उस समय हमारी सोचने विचारने की शक्ति नहीं रहती। बस हमको एक अच्छा व्यक्ति चाहिए जो आपकी सच में भलाई चाहता हो, और अगर वो भी आपके पास नहीं है तो आप खुद ही सिर्फ एक काम कीजिए, भले भरोसा करो ना करो, आप कोई भी मोटिवेशनल वीडियो एक या दो ज़रूर देख लीजिए। आप इंस्टेंटली एनर्जाइज फील करोगे, हाई वाइब में आ जाओगे और आपको एक उम्मीद की किरण दिखने ही लगेगी और वही आपकी शुरुआत है। बस उसी समय आपको डिसीज़न लेना है कि किसी भी तरह से मुझे इससे निकलना ही है। और दूसरा जो उपाय इन्होंने बताया है वो अब्राहम हिक्स में मुझे मिला। ये तो पहला बहुत ही अच्छा उपाय है और ये करता ही है। क्या है? मोटिवेशनल वीडियो देखना। अब्राहम हिक्स ने भी बहुत अच्छे से इसका आंसर दिया है। How can a person overcome disappointment, कोई भी व्यक्ति कैसे डिसअपॉइंटमेंट से बाहर आ सकता है, तो उन्होंने जो आंसर दिया वो बहुत ही अच्छा था। सबसे पहले तो जो एक है मोटिवेशनल वीडियो देखना और दूसरा जो उपाय है वो यही है कि understanding the process of creation, उस चीज़ को समझ लेना कि आपका जो डिसअपॉइंटमेंट है या आप निराशा में क्यों घिरे हो, उसकी प्रोसेस। क्योंकि जैसे ही आपको ये पता चल जाएगा कि आप निराश क्यों हो, तो आपको ये भी पता चल जाएगा, उसकी प्रोसेस पता चल गई तो आप उसको रिवर्स कर सकते हो। आपको ये भी पता होगा कि ये हमारे द्वारा ही क्रिएट किया हो और ये ख़त्म हो सकता है, यही हमारी डेस्टिनी नहीं है। ये जान लेना या नॉलेज होना उस प्रोसेस का, ये सबसे बड़ा उपाय है। जिस दिन आप चीज़, किसी चीज़ को जान जाते हो कि आप इसके साथ या आपके साथ ये क्यों हो रहा है, उसी दिन से आप उसको ख़त्म कर सकते हो। तो सबसे पहला तो यही है कि understanding the process of creation is really the best way. ये बेस्ट वे है उस प्रोसेस को समझना या आप में ये विश्वास होना कि ये चेंज हो सकता है, this is not our original nature. And then going to place where you see it as you are wanting it to be. और इन्होंने एक और उपाय बताया है कि आप जो चाहते हो, देखो सबसे पहली बात तो अगर कोई व्यक्ति निराश है तो वो अच्छे भविष्य के बारे में सोच ही नहीं सकता है। तो सबसे पहला तो आप एक दो मोटिवेशनल वीडियो देख लीजिए, आप काफ़ी हाई वाइब में आ जाओगे और आपको फिर किसी दोस्त की या किसी रिश्तेदार की या सलाहकार की या काउंसलर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपके इनर बीइंग में सब कुछ है, सारा नॉलेज भरा हुआ है। बस हमने क्या किया, निराशा के विचारों को अपने आशा के विचारों पे हावी होने दिया, यही एक गलती थी। तो आज से ही ये काम शुरू कीजिए। दूसरा, उस प्रोसेस को जान जाइए और वो प्रोसेस को आप तभी जान पाओगे जब आप हाई वाइब्रेशन में रहोगे। और जैसे ही आपने वो प्रोसेस जान ली तो उसी दिन आप डिसाइड कीजिए, आप जो चाहते हो उसकी लिस्ट बनाइए या उसके आप उसके बारे में सोचना शुरू कीजिए। आप जो जॉब चाहते हो, कैरियर चाहते हो, पैसा चाहते हो, फाइनेंशियल फ्रीडम चाहते हो, जो चाहते हो, आप उन सब की लिस्ट बनाइए, उसके बारे में सोचिए, उसकी इमेज क्रिएट कीजिए और एक क्वाइट प्लेस पे जाइए और वहाँ आपको मेडिटेशन करना है, विजुअलाइजेशन करना है। देखो मेडिटेशन और विजुअलाइजेशन दोनों अलग चीज़ें हैं, बट आप इन्होंने बोला उसको देखना है, you have to see until you start believing on these things. मतलब आपको उन चीज़ों को तब तक देखना है, हमेशा देखना है, हर दिन एक रूटीन में देखना है, जब तक कि वो चीज़ें आपको अपनी ना लगने लगे। जब आप बार-बार उसको देखोगे, अपनी Success को बार-बार विजुअलाइज करोगे, एंड रिजल्ट को विजुअलाइज करोगे, तो वो आपको अपनी ही लगने लगेंगी। और जैसे ही आपने इमेजिनेशन किया, Success आनी ही आनी है, क्योंकि ये गॉड है, गॉड का पावर है इमेजिनेशन। नोएल गोडार्ड ने बोला ही है कि इमेजिनेशन इज़ गॉड या गॉड का पावर है। आपके अंदर सारे पावर हैं, बस उसको जगाने की देरी है। तो आज से ही आप ये शुरू कर सकते हो और आप इस तरह का आपको शायद उपाय किसी और जगह ना मिले, बट मैं ये गारंटी दे रही हूँ, मुझे खुद भी ये आ, अब्राहम हिक्स में पता चला, तो मैंने सोचा आपको बताती हूँ। और एक जो उपाय पहला बताया, मेरा खुद का एक्सपीरियंस किया हुआ है। आप किसी भी कंडीशन में रहो, थोड़ा निराशा कहीं ना कहीं आपको आती है और उसी समय आपको ये काम करना है। और अगर आप कुछ काम कर रहे हो, बिज़ी हो, तो आपको निराश होने के लिए समय ही नहीं मिलता है। जो कि अभी जितने लोग हैं जो अपने मनपसंद का काम कर रहे हैं, उनको श्योरली निराशा बहुत कम आती है या ना के बराबर आती है। तो आज से ये अगर आपको लग रहा है कि आप निराश हो, तो ये आपका खुद का रियलिटी नहीं है। और सबसे अच्छी बात, हम इस चीज़ में भी कंफ्यूज होते हैं कि हम जो सोच रहे हैं हम वही फील करना चाहते हैं, ये सच बिल्कुल भी नहीं है। हम सोच ज़रूर कुछ रहे होते हैं और वही अट्रैक्ट होता है, बट हम कुछ और फील करना चाहते हैं। इस रियलिटी को भी समझिए आप, क्योंकि वो जो फील करने की जो इच्छा है आपकी, वो आपकी इनर बीइंग की इच्छा है। आपने अपने आउटर वर्ल्ड को देख के या आउटर वर्ल्ड में जो फिज़िकली आपके साथ हुआ उससे आप निराश हो गए, बट आपकी जो आत्मा है वो कभी हारती ही नहीं है, वो अनस्टॉपेबल है, अनबीटेबल है, उसको कोई नहीं हरा सकता, क्योंकि गॉड का ही हम एक हिस्सा हैं। वो कैसे किसी से हार सकता है या कैसे उसमें सफलता की कमी हो सकती है। तो आज इस चीज़ को समझिए कि वो चाहता है कि आप जीतो, जीवन में आप सफल व्यक्ति बनो, जो चाहते हो वो मिले आपको, बट आपने खुद के विचारों से अपनी आउटर वर्ल्ड की फेलियर को अपनी असलियत समझ लिया, उसी को सोचने लगे और वही अट्रैक्ट हो रहा है। तो आज ही उसको बंद कीजिए, सोचना बंद कीजिए। वो आपकी ओरिजिनल सोच बिल्कुल नहीं है। निराशा, हार नाम की चीज़ आपकी लाइफ में किसी ने नहीं लिखी है, आपने खुद उसको अट्रैक्ट किया है और आज इस प्रोसेस को जान गए हो कि कैसे निकालना है। तो बस यही दो उपाय कीजिए। पहला तो एक दो मोटिवेशनल वीडियो देख लीजिए और जैसे ही आप हाई वाइब में आए आप शुरू कर दीजिए, कॉपी पेन उठाइए, अपनी सारी इच्छाएं जो बनना चाहते हो वो लिखिए। उसको रोज़ आप पाँच दस मिनट एक पर्टिकुलर टाइम पे विजुअलाइज़ कीजिए, जब तक कि वो खुद अपनी ना लगने लगे। शुरुआत में व्यक्ति इतना निराश लगता है कि नहीं, ऐसा तो कभी मेरे साथ हुआ ही नहीं है, कैसे होगा। बस इसी मिथ को ख़त्म करना है, विश्वास करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप तो बस करना शुरू कीजिए। और ये एक दिन में नहीं होगा, हो सकता है आपको वो दिखे ना जो आप विजुअलाइज़ करना चाहते हो, पर धीरे धीरे कोशिश कीजिए, आपको वो दिखने ही लगेगा। तो आज आप डिसअपॉइंटमेंट से हंड्रेड परसेंट उबर जाएंगे ये दो उपाय करके।